7 अक्टूबर को शुरू ही हमास औ इजरायल की जंग को चलते 10 दिन हो गए हैं अब तक इजरायल के हमलों से गाजा में करीब 2500 फिलिस्टिनी अपनी जान गवा चुके हैं इनमें से 725 सेधिक बच्चों 400 सेधिक महलाएं शामिल हैं वही हमास के हमले में करीब 1400 इजरायली मारे गए हैं ये जंग थमने के बजाए हर दिन लगातार बढ़ती ही जारी हैं युद विराम के अभी तक दूर दूर तक कोई संकेत नहीं दिखाए दे रहे हैं इसरायल और हमास के जंग के बीच अब अमेरिका के दाश्पति जो बाइडे ने कहा है कि हमास का खात्मा जरूरी है लेकिन गाजा पर कबजा इसरायल की बड़ी गलती होगी उन्हें आगे कहा कि इसमें कोई शक नहीं है कि हमास ने बरबरता की है इस संगटन का खात्मा पूरी तरसे जरूरी है लेकिन इस जंग के बीच एक समधान के तोर पर फिलिस्तिनी लोगों के लिए देश भी होना चाहिए उनकी अलग सरकार होनी चाहिए वहीं अगर इसराइल गाजा पर कबज़ा कर लेता है तो ये उसकी बड़ी गलती होगी न्यूज एजेंसे एपी के सुत्रों की मानी जाए तो आने वाले गिनों में जो बैडेन इसराइल जा सकते है एपी ने वाइट हाउस के एक अधिगारी के हवाले से बगता है कि वैडेन की इजराइल आतरा की डेट फिलाल तेह नहीं है लेकिन वे जल्द ही वह आ जा सकते है दूसी तरफ इजराइल की डिफेंस फोर्स ने हमास के हमले से पहले और बात के सेटलैट फोटो शेयर की है जिसमें जलीवी इमारते और काला दुआ दिखाई दे रहा है बताय जारा कि इजराइल गाजा से लोगों को निकालने पर पूरी तर से आमता है लेकिन इस बीच सबसे बड़ा स्वाल ये उठ रहा है कि गाजा से निकाले जाने के बाद ये लोग कहां जाएंगे वो कहां शरण लेंगे वहीं बीते कल 15 अक्तूबर को इजिप्ट ने भी अपनी स्थिक्ति साफ कर दिती उसने कहा कि वो गाजा के लोगों को अपनी सिनाई रगिस्तान में रुकने के मंजूरी बिल्कुल भी नहीं देगा माई खबर आ रही है कि इजरायली सेना गाजा में मिलिट्री ओपरेशन की तैयारी कर रहा है सेना के प्रवक्ता लेटिनेंट जनरल डैनियल हेगरी ने बताया कि हम अमले के लिए बिल्कुल तैयार है सिर्फ सरकार की तरफ से हरी जंटी का इंतजार हो रहा है इस बारे में हम उनसे लगातार बातचीत भी कर रहे है इसी दुरान इजरायल के प्रियाम बेंजामी नेतियों हैनों ने 15 अक्टोबर को गाजा बोर्डर पे इजरायली सेनिकों से मुलाकात दी लेकिन उन्होंने इस सवाल का कोई जवाब न दिया कि इजरायली सेना जमीनी का बाइक कप शुदू करेगी